Glycerin ही नहीं, चाहे कोई भी इंग्रेडिएंट हो, आपको उसका सही इस्तेमाल करना आना चाहिए, कितना हमें लेना है और इसे कैसे यूज़ करना है। अगर आपको वह आ गया तो आपको बेनिफिट होगा और आपकी स्किन के ऊपर फ़ायदा होगा। तो फ्रेंड्स, मैं वेलकम करती हूँ आप सभी का अपने चैनल jeewan beauty tips में। आज हम बात करेंगे कि आपको glycerin किस तरह से अपने फेस पर यूज़ करनी है। काफ़ी लोगों को अलग-अलग डाउट होता है कि जैसे glycerin यूज़ करने से स्किन काली पड़ जाती है, स्किन का कलर डार्क होने लगता है। ऑयली स्किन वालों का ये क्वेश्चन होता है मोस्टली कि क्या हमारी ऑयली स्किन है तो हम glycerin यूज़ कर सकते हैं। तो ऐसे कई सारे क्वेश्चन आपके मन में होंगे। आज मैं सिंपल आपको दो तरीके बताने वाली हूँ, चाहे आपकी स्किन ऑयली है, नॉर्मल है, ड्राई है या फिर कॉम्बिनेशनल, आपकी स्किन को उसका बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलेगा। आपको glycerin कैसे यूज़ करनी है, किस टाइप की चाहे आपकी स्किन हो, आज हम इस टॉपिक पर बात करेंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो नीचे लाइक का बटन है, वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए। तो आओ फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। मैं आपको दो तरीके बताने वाली हूँ। मैं अब आपको लाइव रिजल्ट दिखाऊंगी इसे यूज़ करने के बाद। आप देख सकते हैं कि मैंने अभी-अभी इसे यूज़ किया है और मेरी स्किन कितनी ग्लो करी है। मेरे फेस पर कोई भी हाइलाइटर या मेकअप नहीं है, फिर भी ऐसा लग रहा है कि जैसे मैंने फेस पर हाइलाइटर अप्लाई किया हो। अगर आप glycerin को सही तरीके से इस्तेमाल करेंगे तो आपकी स्किन भी इसी तरह की हो जाएगी। तो आप देख लीजिए पहला तरीका कौन सा है glycerin को यूज़ करने का। सबसे पहले आपको ले लेना है एक क्लीन बाउल और इसमें ऐड करना है वन टेबलस्पून के करीब रोज़ वाटर। फ्रेंड्स, आपको एक चम्मच के करीब इसमें रोज़ वाटर ऐड कर लेना है और नेक्स्ट आपको जो चीज़ ऐड करनी है वो भी आप देख लीजिए। आप इस मिक्सचर को बनाकर फ्रिज में आराम से 10-15 दिन तक स्टोर करके रख सकते हैं, ये ख़राब नहीं होगा। नेक्स्ट आपको इसमें ऐड कर लेनी है glycerin. वो कितनी ऐड करनी है आप इस बात पर ध्यान दीजिए। आपको जस्ट दो से तीन ड्रॉप्स इसमें glycerin की ऐड कर लेनी है, इससे ज़्यादा आप ऐड मत कीजिए। फ्रेंड्स, आपको जब भी glycerin को यूज़ करना है आप डायरेक्टली कभी भी glycerin को अपने फेस पर मत अप्लाई कीजिए। ऐसा करने से आपकी स्किन बहुत ही ज़्यादा चिपचिपी दिखाई देगी, इसलिए आप हमेशा इस तरीके से glycerin को अपने फेस पर अप्लाई कीजिए। अब आप एक कॉटन बॉल की हेल्प से अपने पूरे फेस पर glycerin को अप्लाई कर लीजिए।
आप देख सकते हैं जैसे मैं वीडियो में दिखा रही हूँ, आपको अपने पूरे फेस पर इसको अप्लाई कर लेना है और फिर इसे ड्राई होने के लिए 15 से 20 मिनट तक ऐसे ही छोड़ देना है। चाहे तो उसके बाद आप अपना फेस वॉश कर लीजिए या फिर इसे अगर आप घर पर हो तो इसे ऐसे ही रहने दें, इसका कोई भी नुकसान नहीं है और आपका जब दिल चाहे तब आप फेस को वॉश कर लेना। एक बात और मैं आपको बता दूं कि आप glycerine को डेली यूज़ करते हो किसी ना किसी फॉर्म में, लाइक साबुन में, मॉइस्चराइज़र में, क्रीम में या फिर फेस वॉश में। अब आप वीडियो देखने के बाद आप अपने साबुन, फेस वॉश, मॉइस्चराइज़र, क्रीम के इंग्रेडिएंट्स पढ़कर देखना, उसमें glycerine ज़रूर होगी। तो फ्रेंड्स, अब आपको इसे अप्लाई कर लेना है इस तरह से फेस पर और इसे ड्राई होने के लिए 15 से 20 मिनट तक छोड़ दें और फिर अपने फेस को ठंडे पानी से वॉश कर लें। तो अब बात कर लेते हैं दूसरे तरीके की कि आपको दूसरे तरीके से कैसे glycerine को अपने फेस पर अप्लाई करना है। उसके लिए आपको लेना है एक बाउल और इसमें ऐड कीजिए दो चम्मच के करीब चावल का आटा, यानी कि Rice Flour. अगर आपके पास चावल का आटा नहीं है तो आप चावलों को अच्छी तरह से पीस लीजिए और उसे पाउडर फॉर्म में बनाकर स्टोर कर लीजिए और इस तरह से इस बाउल में ऐड कर लीजिए। अगर आपके पास चावल का आटा नहीं है, आप इसे नहीं बनाना चाहते, तो आप इसमें दो चम्मच के करीब बेसन यानी कि ग्राम फ्लोर ऐड कर लीजिए। नेक्स्ट आपको इस बाउल के अंदर ऐड करनी है glycerine. वो कितनी ऐड करनी है आप वो ध्यान से देख लीजिए। आपको जस्ट थ्री से फोर ड्रॉप्स यानी कि चम्मच का चौथा भाग इसमें ऐड करना है। और इस मिक्सचर को बनाने के लिए आपको नेक्स्ट इसमें ऐड करना है फ्रेंड्स दूध यानी कि मिल्क। आपको मिल्क इसमें इतना ऐड करना है ताकि इसका स्मूथ पेस्ट बनकर रेडी हो जाए। अगर आप फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पे आए हैं, फर्स्ट टाइम मेरी वीडियो देख रहे हैं, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और भी अच्छी अच्छी और यूज़फुल वीडियो देखने के लिए। मैं हमेशा आपको ना कि रेमडीज़ बनाकर दिखाती हूँ, बल्कि उसे यूज़ करके अपने फेस पर लाइव रिजल्ट आपको दिखाती हूँ। फ्रेंड्स, आप मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और पास वाले बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिए ताकि मैं जो भी वीडियो अपलोड करूँ वो आप तक सबसे पहले पहुँचे। अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो नीचे लाइक का बटन है, वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए। आपके एक लाइक से मुझे बहुत सारी मोटिवेशन और सपोर्ट मिलती है। अब हमारा ये मिक्सचर बनके हो चुका है तैयार। आप इसे भी फ्रिज में वन वीक तक आराम से स्टोर कर कर रख सकते हैं और जब चाहे आपका दिल करे, आपके पास फ्री टाइम हो, मॉर्निंग में या इवनिंग में, आप इसे अपने फेस पर अप्लाई कर सकते हैं।
अब आपको इस मिक्सचर को अपने पूरे फेस पर इस तरह से अप्लाई कर लेना है और इसे ड्राई होने के लिए 15 से 20 मिनट तक ऐसे ही छोड़ देना है। फ्रेंड्स, अगर आपको अगर आपके चेहरे के ऊपर नेचुरल ग्लो लेकर आना है आपको, तो आप इस स्टेप को ज़रूर फॉलो करें। आप देखेंगे कि दो से तीन बार ही इसको यूज़ करने पर आपको कितना अच्छा ग्लो मिला है। अगर आपको अपने चेहरे से पिंपल्स, झाइयाँ, निशान, दाग धब्बों के निशान गायब करने हैं, या फिर आपको अपने फेस पर नेचुरल ग्लो लेकर आना है, जहाँ स्किन यूथफुल जंग करनी है, तो ये मिक्सचर आपके बहुत ही काम आएगा। फ्रेंड्स, glycerin के हमें कई सारे बेनिफिट्स होते हैं। ये स्किन को हाइड्रेट करता है, स्किन को नरिश करता है, स्किन को मॉइस्चराइज करता है। छोटी उम्र में फाइन लाइंस, झुर्रियाँ आने लगती हैं, उसको दूर करके हमारी स्किन को टाइटन और यंग बनाता है। अगर आप वीक में तीन से चार बार इसे अपने फेस पर लगा लोगे तो you know skin पर नेचुरल ग्लो आपको दिखेगा। अब मैं आपको इसे रिमूव करके दिखा रही हूँ। इसको लगाने के बाद आपको 15 से 20 मिनट तक ऐसे ड्राई होने के लिए छोड़ देना है और फिर इस तरह से अपने फेस को क्लीन कर लेना है। फ्रेंड्स, आपको लगाने के बाद फेस क्लीन करने के बाद फेस को वॉश कर लेना है। मैं यहाँ पर आपको लाइव रिजल्ट दिखाना चाहती हूँ, इसलिए मैंने फेस को वॉश नहीं किया है। जस्ट मैं आपको फेस को क्लीन करके दिखा रही हूँ। Glycerin हमारी स्किन के लिए बहुत ही अच्छी होती है। सभी जो स्किन वाइटनिंग क्रीम्स आती हैं उसमें glycerin होती ही है। आप अपनी कोई भी क्रीम, मॉइस्चराइज़र, फेस वॉश या फिर सोप में इंग्रेडिएंट इंग्रेडिएंट को पढ़कर देख सकते हैं, आपको वहाँ पर glycerin देखने को ज़रूर मिल जाएगी। फ्रेंड्स, अभी मैं आपको लाइव रिजल्ट दिखा रही हूँ फेस को ड्राई करके कि आप देखना मेरा फेस कितना ग्लो कर रहा है, जैसे मैंने बहुत ही कोई अच्छा फाउंडेशन या फिर हाइलाइटर अपने फेस पर अप्लाई किया है, बट ऐसा कुछ भी नहीं है। आप देख सकते हैं मैं आपको ड्राई करके दिखा रही हूँ फेस को कि कितना ग्लो आया है मेरे फेस पर। मैंने आपको दो तरीके बताए हैं glycerin को यूज़ करने के। आप दोनों में से कोई भी तरीके से glycerin को अपने फेस पर अप्लाई कर सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करना, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और भी अच्छी अच्छी और यूज़फुल वीडियो देखने के लिए। अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है इस वीडियो के रिगार्डिंग तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में मुझसे कमेंट कर कर पूछ सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई ज़रूर दूंगी। तो फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करना अपनी फैमिली और फ्रेंड के साथ। तो मिलते हैं मेरी नेक्स्ट और यूज़फुल वीडियो के साथ, तब तक अपना ख्याल रखना। Thanks for watching, take care, bye bye.